हेलो एवरीवन, अब जो आपका अगला चैप्टर है वो उसका नाम है बहुपद, जिसे इंग्लिश में जो है पॉलिनोमियल्स बोला जाता है। और ये बहुपद जो है आपका एल्जेब्रा के अंतर्गत में आता है, जिसको हिंदी में बीजगणित कहते हैं। तो बहुपद क्या है, इसका एक्सरसाइज बनाने से पहले थोड़ा इसके बारे में समझ लेते हैं कि बहुपद क्या होता है, ये कितने प्रकार के होता है। तो इसका कंसेप्ट जानना बहुत ज़रूरी है। अगर कंसेप्ट को समझ गए तो फिर इसका एक्सरसाइज को बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, आसानी से बन जाएगा। पहले इसका कंसेप्ट को देखते हैं, कंसेप्ट इसका क्या है। देखिए, बहुपद यानी इंग्लिश में इसे पॉलिनोमियल्स बोला जाता है। तो बहुपद क्या होता है इसको पहले आप समझ लीजिए। आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाते हैं कि एक कोई बहुपद है, मान लीजिए कि three x square plus four x और प्लस पाँच आपका ये बहुपद है। तो इसमें जो थ्री एक्स स्क्वायर है, फोर एक्स है और पाँच है, ये क्या है? तो इसमें देखिए three x square, four x और पाँच क्या है, पद कहलाता है। ये सब जो है आपका पद है। इस बहुपद में तीन पद है और वो है three x square, four x, पाँच। तो देखिए, अब देखिए यहाँ पे कि बहुपद जो है क्या होता है। इसमें एक पद कितना है आपका, ये पद है आपका थ्री एक्स स्क्वायर और एक पद कितना है फोर एक्स। ये जब दोनों आपस में जुट जाए तब ये जो है आपका बहुपद कहलाता है। यानी मान लीजिए कि सी क्या है, एक लेटर है, ए क्या है, एक लेटर है, टी क्या है, लेटर है। जब लेटर आपस में जुट जाते हैं तो क्या हो जाएगा, सी ए टी, कैट। तो कैट क्या बन जाता है आपका, एक वर्ड बन जाता है। कहने का मतलब एक जो है शब्द बन गया, वर्ड हो गया। पहले था आपका सी अलग था, ए अलग था, टी अलग था, यानी कि लेटर जो थे अलग अलग थे, लेटर जो था अलग अलग था। लेकिन जब लेटर आपस में जुट गए, एक साथ मिल गए, तो क्या बन गया, वर्ड बन गया। उसी प्रकार से उसी प्रकार से आपका देखिए थ्री एक्स स्क्वायर एक जो है टर्म है, पद को देखिए, पद जो है, पद को इंग्लिश में क्या कहते हैं, टर्म कहते हैं। तो जब टर्म आपका अलग अलग था, एक थ्री एक्स स्क्वायर था, एक फोर एक्स था, एक पाँच था, तो जब टर्म जो है आपस में जुट गया तो ये जो है आपका क्या होता है, बहुपद कहलाता है, बहुपद बन जाता है, जिसे इंग्लिश में पोलिनोमियल्स कहते हैं।
अब देखिए बहुपद आप पढ़ लिए क्या होता है। अब जो है बहुपद का व्यापक रूप के बारे में पढ़ना है कि व्यापक रूप यानी इंग्लिश में इसे standard form of a polynomials कहते हैं। देखिए इसका परिभाषा है कि किसी भी बहुपद का व्यापक रूप a x square plus b x plus c के रूप में होता है, जहां ये जो आपका है a equal to not zero, कहने का मतलब है कि ए जो है आपका जीरो नहीं होना चाहिए, बाकी बी और सी जीरो हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। ए जो है जीरो के बराबर नहीं है, यानी कि एक हो जाए, दो हो जाए, तीन हो जाए, माइनस में एक हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जीरो नहीं होना चाहिए बस। और ए बी और सी, और जो आप ए बी सी देख रहे हैं ये कैसी संख्या है, तो वास्तविक संख्याएं हैं। वास्तविक संख्या का मतलब हुआ कि परिमेय संख्या होगा ना तो फिर अपरिमेय संख्या होगा। वास्तविक संख्या क्या होता है, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के समूह को ही वास्तविक संख्या कहते हैं। मान लीजिए कि चार एक क्या है, परिमेय संख्या, रूट टू क्या है, अपरिमेय संख्या है, तो चार और दो दोनों क्या है, वास्तविक संख्याएं हैं। कहने का मतलब वास्तविक संख्या का दो रूप होता है, एक परिमेय संख्या भी होता है, एक अपरिमेय संख्या भी होता है। तो ये दोनों जो है आपका वास्तविक संख्या है। तो यहाँ पर जो है ए बी और सी के जगह पे आपका कोई वास्तविक संख्या ही होगा। देखिए अब आपको सीखना है कि चर राशि क्या है, अचर राशि क्या है। तो अभी आपको बहुपद पढ़ाए कि इसका व्यापक रूप a x square plus b x plus c होता है, ठीक है। तो इसमें देखिए जो एक्स है ये आपका चर है और ए बी सी के जगह पर जो मान रहेगा वो आपका अचर राशि कहलाएगा। तो चर का परिभाषा होता है, जो इंग्लिश में वेरिएबल जिसे कहा जाता है, कि जिसका मान बदलते रहता हो उसे चर कहते हैं। तो इसमें इस, इस बहुपद में पूछ देगा कि चर जो है क्या है, तो आप क्या बताइएगा। तो देखिए three x square plus four x plus पाँच, इसमें कह रहा है कि आप बताइए कि चर जो है क्या है। तो x क्या है इसमें चर, x, क्योंकि x का मान जो है हमेशा बदलते रहता है। जब आप सॉल्व करते हैं तो x का मान कभी एक आता है, कभी दो आता है, कभी दस आता है, कभी बीस आता है, यानी इसका मान जो है बहुपद में हमेशा क्या होगा, बदलते रहेगा। जब भी x का मान निकालिएगा तो कभी पाँच आ गया, कभी दस आ गया। तो जिसका वही कहता है परिभाषा कि जिसका मान बदलते रहता हो उसे चर कहते हैं। तो इसमें जो है आपका चर कितना है, तो x है। एक क्वेश्चन आपका रहेगा कि two x plus three y, तो बताइए कि इसमें चर जो है क्या है।
तो आप क्या बताइएगा इसमें? तो देखिए इसमें चर आपका एक्स है और वाई है, ये दोनों क्या है? चर राशि है। तो यही चर होता है। किस मतलब कोई भी बहुपद दे दे, मान लिया कि आपको दे दिया कि two y square plus three y plus पाँच, अब पूछ देगा कि इसमें चर जो है क्या है, तो क्या बताइएगा? चर जो है इसमें कितना है? वाई चर है। उसी प्रकार से अब कहता है कि अचर क्या होता है, तो देखिए जिसका मान नहीं बदलता हो उसे अचर कहते हैं। तो इसी बहुपद में देखिए, अब देखिए अचर राशि जो इसमें है आपका, इसमें अचर क्या है? तीन है, चार है, पाँच है, ये सब क्या है? अचर राशि है। तीन, चार, पाँच। अब पाँच है तो पाँच का मान बदल जाएगा, पाँच का मान जो है कभी नहीं बदलेगा, पाँच है तो पाँच ही रहेगा। तो जिसका मान नहीं बदलता हो उसे अचर राशि कहते हैं। तीन है तो तीन का वैल्यू हमेशा ही तीन ही रहता है। तीन को हम कभी दो लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि तीन तीन है। तो क्या हो गया आपका? ये अचर राशि हो गया, जिसका मान नहीं बदलता हो। तो इसको आप याद रखिएगा कि चर राशि और अचर राशि क्या होता है। अब देखिए बीजीय व्यंजक जो है क्या होता है ये समझिए। इंग्लिश में इसे एल्जेब्रिक जो है एक्सप्रेशंस बोलते हैं। जब चर और अचर आपस में जुट जाते हैं तो बीजीय व्यंजक प्राप्त होता है। अभी आपको चर और अचर राशि के बारे में पढ़ाए हैं। चर और अचर आपस में जुट जाते हैं तो बीजीय व्यंजक प्राप्त होता है। ध्यान से देखिए, मान लीजिए कि एक आपका अचर है जो पाँच है और चर राशि जो है एक्स है, और दोनों को आपस में जोड़ दीजिए, तो कहने का मतलब है कि पाँच प्लस एक्स, तो पाँच प्लस एक्स जो है आपका क्या हो गया? बीजीय व्यंजक हो गया। अब पाँच प्लस एक्स को इंग्लिश में एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस कहते हैं या हिंदी में इसे बीजीय व्यंजक कहते हैं। तो मान लीजिए कि टू एक जो है अचर राशि है और y जो है आपका क्या है? चर राशि है। तो जब ये आपस में जुट जाएगा, कहने का मतलब टू प्लस वाई हो गया, तो ये जो है आपका बीजीय व्यंजक हो गया, इसको आप बीजीय व्यंजक बोलेंगे। टू माइनस वाई भी आपका बीजीय व्यंजक हो जाएगा। टू में वाई से गुना कर दीजिए तो ये भी आपका क्या हो गया? बीजीय व्यंजक हो गया, क्योंकि चर और अचर राशि आपस में जुट गया। दो बटा वाई भी जो है आपका एक बीजीय व्यंजक हो गया। तो कहने का मतलब कि अचर राशि और चर राशि जब आपस में जुट जाते हैं तो क्या निर्माण होता है? बीजीय व्यंजक का निर्माण होता है। तो three x square plus two x plus पाँच ये क्या है? तो एक जो है बीजीय व्यंजक है, क्योंकि इसमें चर राशि और अचर राशि जो है दोनों मिला हुआ है।
और पूछ देगा कि पाँच क्या है, बीजीय व्यंजक है तो नहीं, बीजीय व्यंजक नहीं है। पूछ देगा कि एक्स एक बीजीय व्यंजक है तो नहीं है, जब तक दोनों आपस में नहीं मिला हुआ रहेगा जब तक बीजीय व्यंजक नहीं होगा। इसको भी आप जो है दो चार उदाहरण और अपने मन से देखिए बना करके। अब देखिए बहुपद के घात, आपको पढ़ना है कि बहुपद के घात जो है क्या होता है, जिसे इंग्लिश में डिग्री ऑफ अ पॉलिनोमियल भी कहते हैं। घात, घात को इंग्लिश में डिग्री बोलिए चाहे पावर बोलिए, दोनों एक ही चीज़ है। डिग्री भी बोल सकते हैं, पावर भी बोल सकते हैं। तो घात क्या होता है किसी बहुपद का, ये देखिए कहता है कि किसी भी बहुपद में जिस चर का घात सबसे ज़्यादा हो तो उस चर का घात ही बहुपद के घात कहलाता है। देखिए आपके पास एक दो तीन चार हम बहुपद दिए हैं, एग्जाम्पल में चार बहुपद दिए हैं और इस सभी बहुपद का घात निकालना है कि घात इसका क्या होगा। पहला बहुपद है x के पावर तीन plus four x square plus पाँच एक्स प्लस नौ। तो सबसे पहले कहता है किसी भी बहुपद में जिस चर का घात सबसे ज़्यादा हो, तो देखिए इस बहुपद में चर राशि क्या है, x एक चर राशि है इसमें, तो इस चर राशि में देखिए किसका पावर सबसे ज़्यादा है, तो देखिए इस x में देख रहे हैं कि इसका पावर एक है, इसका पावर दो है और इसका पावर तीन है। तो जिस चर का घात सबसे ज़्यादा हो, तो कहने का मतलब देखिए इसमें x का घात सबसे ज़्यादा कितना है, तीन है, तो वही बहुपद का घात कहलाता है। तो ये जो बहुपद है आपका x cube plus four x square plus पाँच एक्स प्लस नौ, तो इस बहुपद का घात क्या हो गया आपका, तीन आंसर होगा, क्योंकि x एक चर राशि है और x में यहाँ पे देखिए इसमें एक पावर है, इसका घात एक है, इसका दो है, इसका तीन है, सबसे ज़्यादा घात जो है तीन है, इसलिए इस बहुपद का घात जो है तीन हो जाएगा। अब दूसरा बहुपद देखिए, दूसरा में आपका दिया हुआ है पाँच एक्स प्लस वन, तो घात निकालने के लिए सबसे पहले चर राशि को ढूंढेंगे। इसमें चर राशि आपका x है और x के ऊपर में देखिए कितना है, एक है, तो सबसे ज़्यादा इसमें घात जो है आपका एक है, इसलिए इसका घात कितना हो गया, इस बहुपद का घात आपका एक हो जाएगा। अब अगला बहुपद देखिए, ये है आपका four x square minus three x plus two. अब इसमें जो है इस बहुपद का घात जो है क्या होगा, तो x इसमें सबसे पहले चर राशि ढूंढेंगे, तो चर राशि आपका x है, x है, ये चर राशि है, तो इसका घात एक है और इसका घात कितना दिया हुआ है, दो दिया हुआ है। तो जो सबसे बड़ा घात होता है वही बहुपद का घात होता है। तो इसमें देखिए दो है, तो इस बहुपद का जो घात हो जाएगा दो हो जाएगा।
अब अगला देखिए बहुपद आपके पास दिया हुआ है कि x cube plus four x square plus पाँच एक्स प्लस नौ। अब इस बहुपद में घात जो इस बहुपद का घात क्या होगा, तो सबसे ज़्यादा घात कितना है, तीन है, इसमें दो है, इसमें एक है, तो सबसे ज़्यादा घात है तो इसका बहुपद का जो घात हो जाएगा तीन हो जाएगा। तो इस तरह से आप जो है और बना सकते हैं। अपने से एग्जाम्पल लीजिए और उसमें जो सबसे बड़ा घात होगा वही इस बहुपद का घात कहलाएगा। इस तरह से आप आगे दो चार एग्जाम्पल लेकर के अपने से बनाइए। अब एक चीज़ आप नोट कर लीजिएगा, ये नोट में लिखा हुआ है कि बहुपद का घात हमेशा धनात्मक पूर्णांक होता है। ये बात को हमेशा याद रखिएगा। जो पावर होगा किसी भी बहुपद का क्या होगा, धनात्मक पूर्णांक। देखिए इस बहुपद में जब हम घात निकाले तो तीन आया, तीन क्या है, धनात्मक है और क्या है, पूर्णांक है। इस बहुपद का घात आपका एक आया तो ये भी धनात्मक पूर्णांक है, इसलिए क्या है, ये बहुपद है। इस बहुपद का घात जो है दो है, इस बहुपद का घात आपका तीन है, तो सब क्या आ रहा है, तीन एक दो तीन, ये सब जो आ रहा है आपका धनात्मक पूर्णांक है। यानी कि किसी भी बहुपद का घात हमेशा धनात्मक पूर्णांक होता है। अगर ऋणात्मक आ गया घात, चाहे उस बहुपद में घात अगर ऋणात्मक दिया हुआ है किसी भी चर राशि का, तो क्या हो जाएगा, वो बहुपद नहीं कहलाएगा, यानी कि वो बहुपद नहीं है। पूर्णांक होना चाहिए, धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए, तभी वो बहुपद है, अन्यथा नहीं है। तो कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से हम आप समझा देते हैं आपको कि क्या लिखा हुआ है। देखिए अगर दिया हुआ है कि x प्लस वन बटा एक्स बहुपद है कि नहीं, ठीक है, तो आप कहिएगा कि सर इसमें भी जो है एक पद है और एक दो पद है, इसलिए ये बहुपद है, एक दो पद है इसलिए ये बहुपद है, लेकिन ये बहुपद जो है नहीं है। अब बहुपद क्यों नहीं है से देखिए, x है तो x प्लस वन बटा एक्स है, तो वन बटा एक्स को हम लिख सकते हैं x के पावर माइनस वन। जब कोई जब कोई संख्या ऊपर जाता है, हर से अगर हम ऊपर अंश में ले जाते हैं तो ऊपर जाता है तो उसका जो घात होता है, वो घात का जो चिन्ह होता है वो चेंज हो जाता है। अगर नीचे धन में है मतलब धनात्मक है तो ऊपर जाएगा तो ऋणात्मक हो जाएगा। तो देखिए x का जो पावर नीचे कितना था, एक था जो प्लस में था, तो जब ये ऊपर चला गया अंश में चला गया तो क्या इसके नीचे क्या बच गया, एक, तो नीचे तो कुछ नहीं बचा। जब ऊपर अंश में गया तो क्या हो गया, माइनस एक हो गया। कहने का मतलब नीचे धन में था तो ऊपर गया तो क्या हो गया, ऋण में हो गया। तो वन बटा एक्स को हम लिख सकते हैं एक्स के पावर माइनस वन।
अब देखिए, ये आप कह रहे थे कि बहुपद है, ठीक, तो इस बहुपद में इसका घात जो हम देख रहे हैं कितना आ रहा है आपका, माइनस वन आ रहा है, यानी कि ये ऋणात्मक पूर्णांक है। और ऋणात्मक पूर्णांक है तो बहुपद का घात ऋणात्मक पूर्णांक कभी नहीं होता है, हमेशा धनात्मक पूर्णांक होता है। इसलिए जो है x प्लस वन बटा एक्स आपका बहुपद नहीं होगा। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं कि x square plus three under root x plus two ये बहुपद है कि नहीं। तो इसको देखिए, एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर प्लस थ्री और एक्स को हम लिख सकते हैं अंडर रूट एक्स है तो इसको लिखा जाता है एक्स के पावर वन बटा टू। तो रूट एक्स को हम लिख सकते हैं एक्स के पावर वन बटा टू प्लस टू। अब इसमें देखिए घात जो हम देख रहे हैं ये क्या है आपका, पूर्णांक है, एक बटा दो जो है आपका पूर्णांक होता है नहीं होता है। ये क्या हो गया आपका, भिन्न हो गया, इसको हम भिन्न कहते हैं। पूर्णांक वो होता है जिसका जो हर होता है वो हमेशा एक होता है तो पूर्णांक कहलाता है। अब अगर एक से ज़्यादा हो गया तो वो भिन्न कहलाता है। पी बटा क्यू के रूप में तो है लेकिन इसका क्यू जो है दो हो गया, और पूर्णांक का क्यू जो होता है हमेशा एक होता है। तो जब एक से ज़्यादा हो जाए तो ये पी बटा क्यू के रूप में रहे तो भिन्न कहलाता है। तो इसका घात क्या है, पूर्णांक नहीं है। धन में तो है, धन धन है लेकिन पूर्णांक नहीं है। एक बटा दो जो है पूर्णांक नहीं है, इसलिए जो है आपका ये बहुपद नहीं होगा। तो ये आप जो है याद रखिएगा कि किसी भी बहुपद का घात हमेशा धनात्मक पूर्णांक होता है। तो आपको बहुपद अगर चेक करने के लिए दे देगा कि बहुपद है कि नहीं बताइए, तो आप चेक करके तुरंत बता दीजिएगा। अब आगे देखते हैं। अब जो आपको पढ़ना है वो है बहुपद के गुणांक, इंग्लिश में इसे कोएफिशिएंट्स बोलते हैं। ये क्या होता है इसको देखिए। तो मान लीजिए कि बहुपद, ठीक है, तो कोई एक बहुपद है हम ले लेते हैं, इसका व्यापक रूप होता है वही लिख लीजिए, A x square plus b x plus c, क्या है, बहुपद का व्यापक रूप है। अब पूछ देगा कि बहुपद में गुणांक जो पूछता है गुणांक है क्या से देखिए, तो पूछ देगा आपसे कि एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा। इस बहुपद में जो एक्स स्क्वायर आप देख रहे हैं इसका गुणांक बताइए। तो देखिए ये जो एक्स आप देख रहे हैं चर राशि, इसमें गुना जो है जो भी जो भी संख्या से गुना रहेगा, इसके आगे में जो भी गुना रहेगा वही जो है गुणांक कहलाता है। तो एक्स स्क्वायर है तो इसका गुणांक जो है गुना में कितना है, ए है, तो ए जो है क्या हो गया, गुणांक हो गया। किसका गुणांक हो गया, तो एक्स स्क्वायर का हो गया। कहने का मतलब है कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट्स जो होगा क्या होगा, तो ए होगा, क्योंकि ए से गुना है इसमें। तो फिर पूछ देगा आपसे कि बताइए तो एक्स का गुणांक क्या होगा? तो देखिए x, तो x जो है इसमें कितना से गुना है, b से गुना है, तो b जो है आपका गुणांक हो जाएगा। b किसका गुणांक है? तो x का गुणांक है। x का गुणांक कितना है? तो b है। क्यों? क्योंकि x में b से गुना किया हुआ है। तो जो x है इसका गुणांक पूछेगा तो जो इसमें गुना है वही गुणांक कहलाता है। तो b हो गया आपका गुणांक। एक, एक बहुपद लेते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस पाँच। अब इसमें आपसे पूछ दे कि एक्स स्क्वायर का गुणांक बताइए, तो क्या होगा? तो देखिए इसमें, इस बहुपद में एक्स स्क्वायर देखिए यहाँ लिखा हुआ है, इसमें कितना से गुना है? तो तीन से गुना है, तो वही गुना जो रहता है वही गुणांक होता है। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना हुआ? तीन हुआ। अब आपसे पूछेगा कि एक्स का गुणांक बताइए, तो देखिए x है इसका गुणांक यानी कि कितना से गुना है, पाँच से गुना है, तो x में पाँच से गुना किया हुआ तो पाँच ही जो है आपका गुणांक हो गया। तो इस बहुपद में एक्स स्क्वायर का गुणांक तीन और x का गुणांक पाँच। एक और बहुपद लेते हैं कि three y square minus two y plus आठ है। इसमें पूछेगा कि वाई स्क्वायर का गुणांक बताइए, तो कितना हो जाएगा, तीन। वाई का गुणांक, तो वाई, वाई देखिए वाई में कितना से गुना किया हुआ है, माइनस टू से गुना किया हुआ है, तो इसका गुणांक कितना हो गया, माइनस टू हो गया। तो इसी तरह से आप जो है किसी भी बहुपद का गुणांक निकाल सकते हैं। अब आपको आगे पढ़ना है बहुपद के पद। ये क्या है? तो देखिए एक पदी, एक पदी क्या होता है, जैसे नौ एक्स लिखा हुआ है तो बहुपद जो है आपका इसमें एक पद है इसलिए ये एक पदी कहलाएगा। टू वाई है तो देखिए इसमें भी एक पद है इसलिए ये एक पदी बहुपद हो गया। टू वाई कैसा बहु बहुपद है तो एक पदी बहुपद हो गया। और एग्जाम्पल ले सकते हैं, थ्री एक्स है तो ये भी आपका इसमें एक पद है इसलिए आपका एक पदी बहुपद है। अगर आपसे पूछ दे कि टू एक्स गुना तीन के पद का बहुपद है तो क्या बताइएगा, आप कहिएगा कि एक और एक दो यानी द्विपदी बहुपद है, तो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये गुना में है और टू एक्स में थ्री से गुना करेंगे तो दो तिया कितना हो जाएगा, छः एक्स हो जाएगा। तो देखिए एक ही पद न हुआ, छः एक्स लिखिए चाहे इसको टू एक्स गुना तीन लिखिए, दोनों एक ही चीज़ है। तो ये जो है आपका एक पदी है, ये भी जो है आपका एक पदी है, क्योंकि गुना है, गुना करेंगे तो फिर एक ही पद हो जाएगा।
अब देखिए मान लीजिए कि नौ एक्स था, अब आपको दे देगा कि नौ एक्स प्लस पाँच, तो देखिए नौ एक्स एक पद हो गया, पाँच जो है आपका एक पद हो गया, तो एक और एक दो पद हो गया, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, द्विपदी बोलेंगे, यानी इसमें दो पद है। उसी प्रकार से मान लीजिए कि एक पद आपका टू वाई है तो ये एक पदी बहुपद हो गया, और अगर इसमें जोड़ देता है पाँच को तो इसमें दो पद हो जाएगा, इसलिए ये जो है द्विपदी बहुपद कहलाएगा। ये द्विपदी बहुपद आपका हो गया। देखिए थ्री एक्स एगो था तो एक पदी था, और थ्री एक्स में अगर मान लीजिए कि सात को जोड़ देते हैं तब एक और एक कितना पद हो गया, दो पद हो गया, तो ये हो गया आपका द्विपदी बहुपद। इस इस प्रकार से तीन पदी हो सकता है, चार पद है तो चार पद का बहुपद हो गया, तो जितना पद रहेगा उतना पद का वो बहुपद कहलाता है। अब पढ़ना है बहुपद का मानक रूप। किसी भी बहुपद का मानक रूप जो है क्या कहलाता है। इंग्लिश में अगर इसे बोले मानक रूप को तो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है ऑफ अ पॉलिनोमियल। किसी भी पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म जो है क्या होता है, तो देखिए मानक रूप, इसका परिभाषा है किसी भी बहुपद को मानक रूप में यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में तब कहलाता है जब उसके घात या तो आरोही क्रम में हो या अवरोही क्रम में हो, तभी जो है वो मानक रूप उसका कहलाएगा उस बहुपद का। तो परिभाषा क्या कहता है, इसको हम एक एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं। देखिए एक एग्जाम्पल हम लेते हैं। मान लीजिए कोई एक बहुपद है पी एक्स बराबर बहुपद P x polynomial of x इसको बोलते हैं, यानी एक्स के रूप में एक बहुपद है। तो पॉलिनोमियल को पूरा नहीं लिख कर शॉर्ट में पी लिखते हैं। तो पी एक्स यानी कि एक बहुपद हम लिख रहे हैं एक्स के पावर टू प्लस थ्री एक्स के पावर फोर माइनस एक्स के पावर छः प्लस टू एक्स प्लस एट आठ, ठीक है। ये क्या है, बहुपद है। बहुपद क्यों हुआ, क्योंकि इसमें एक से ज़्यादा पद हुआ तो इसलिए ये बहुपद हो गया। अब कहता है कि बहुपद का मानक रूप जो है लिखिए। मानक रूप इसका क्या होता है इसे देखिए। किसी भी बहुपद को मान लीजिए ये बहुपद है, मानक रूप में तब कहलाता है, ये मानक रूप तब होगा जब उसके घात, घात क्या होता है, पावर, यानी कि देखिए इस x का पावर टू है, इसमें चार घात है, इसमें छः घात है, इसमें कितना घात है, एक घात है। तो उसके घात या तो आरोही क्रम में, कहने का मतलब है कि बढ़ते क्रम में हो, या अवरोही क्रम में हो, यानी कि फिर घटते क्रम में हो। तो इसमें देखिए तो दो है, फिर चार है, फिर छः है, ठीक है। इसमें तो अभी बढ़ रहा था, फिर कितना हो गया, एक हो गया। तो ये अच्छा नहीं लग रहा देखने में, या तो इसको बढ़ते क्रम में लिखिए और नहीं तो फिर इसको घटते क्रम में लिखिए। तब जो है इसको मतलब सजा के लिख दीजिए, वही जो है मानक रूप कहलाता है। तो देखिए इसको हम लिखते हैं अवरोही क्रम में, अवरोही क्रम क्या होगा। तो अवरोही क्रम मतलब घटते क्रम, जो सबसे बड़ा पावर होगा उसको सबसे पहले लिखेंगे। तो देखिए x के पावर छः सबसे ज़्यादा इसका घात है, इसको सबसे पहले लिखे, x के पावर छः हो गया। अब छः के बाद कितना है, चार है, तो चार लिखिए, यानी कि थ्री एक्स के पावर चार। अब देखिए चार के बाद कितना है, दो है, तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर। अब दो है तो दो के बाद देखिए कितना है, एक है, यानी कि टू एक्स है, इसका मतलब एक ऊपर पावर में है, तो प्लस टू एक्स, और उसके बाद कितना है, प्लस आठ। तो देखिए ये हो गया आपका अब अवरोही क्रम में। ये बहुपद दिया हुआ था लेकिन खिंचपिच था, कहने का मतलब कि कहीं बढ़ बढ़ते क्रम में था तो कहीं घटते क्रम में था, तो इसी को सजा के लिख दिए, जो सबसे बड़ा घात था उसको सबसे पहले लिख दिए, फिर उसके बाद जो घात था उसे लिख दिए, यानी कि एक जो है इस सजावट के रूप में लिखा हुआ है। तो ये देखने में भी अच्छा लग रहा है कि छः के बाद चार के बाद दो के बाद एक, इस तरह से, यानी कि अवरोही क्रम में इसको लिख दिए, या इसको आप आरोही क्रम में भी लिख सकते हैं। देखिए आरोही क्रम, तो आरोही क्रम क्या होता है, जो सबसे छोटा होता है सब पहले लिखिए और इस तरह से फिर बढ़ते बढ़ते सबको लिख दीजिए। तो सबसे पहले आठ है तो लिख दिया यहाँ पे आठ, फिर जो है टू एक्स है तो plus two x plus x square है तो लिख दिए x square plus three x के पावर फोर है तो थ्री एक्स के पावर फोर, और लास्ट में कितना है एक्स के पावर छः। तो देखिए इसमें क्या हुआ, एक है, एक के बाद दो हुआ, दो के बाद चार हुआ, चार के बाद छः हुआ, यानी कि इसमें बढ़ रहा है और इसमें क्या हो रहा था, घट रहा था। तो अवरोही क्रम में घटता है और आरोही क्रम में क्या होता है, बढ़ते हुए लिखा जाता है। तो ये एक जो है बढ़िया लग रहा है देखने में, सजा के लिखा हुआ है, या तो आप बढ़ते क्रम में लिख दीजिए या फिर घटते क्रम में लिख दीजिए। तो यही जो आपका रूप होता है बहुपद का, ये दोनों कैसा बहुपद हो गया आपका, ये बहुपद का मानक रूप हो गया। इसी को कहते हैं बहुपद का मानक रूप। ये दोनों बहुपद का मानक रूप में लिखा हुआ है। अब देखिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं। अगर बहुपद दिया है पी एक्स बराबर एक्स के पावर थ्री माइनस एक्स के पावर दस माइनस एक्स के पावर आठ प्लस एक्स स्क्वायर प्लस पाँच। अब पूछ देगा आपसे कि बहुपद जो है ये बहुपद का मानक रूप है कि नहीं, तो आप देखिए तीन है उसके बाद दस है, दस के बाद कितना है आठ है, यानी कि मानक रूप नहीं है, इसको सजा के नहीं लिखा हुआ है, ना अवरोही क्रम में लिखा हुआ है ना आरोही क्रम में लिखा हुआ है, इसलिए ये मानक रूप बहुपद का नहीं है। तो कहेगा कि इसका मानक रूप आप लिखिए, तो देखिए इसको आप लिख दीजिए।
बढ़ते क्रम में लिखिए, आरोही क्रम में लिखिए, तो सबसे छोटा कितना है, पाँच है, तो पाँच सबसे पहले लिखिए। फिर एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर को लिखिए। फिर जो है एक्स क्यू है तो फिर लिखिए आप एक्स क्यू। फिर जो है आठ है तो इसको लिखेंगे एक्स के पावर आठ। फिर जो है आपका एक्स के पावर दस है तो माइनस एक्स के पावर दस। तो देखिए ये आपका जो है मानक रूप हो गया, बहुपद का ही मानक रूप हो गया, इस बहुपद का ही मानक रूप है, क्योंकि बढ़ते क्रम में अब अच्छा भी लग रहा है देखने में। इसको लिख सकते हैं माइनस एक्स के पावर दस माइनस एक्स के पावर आठ प्लस एक्स के पावर थ्री प्लस एक्स का स्क्वायर और प्लस पाँच। ये भी जो है आपका मानक रूप हो गया, ये अवरोही क्रम में हो गया, ये आरोही क्रम में हो गया। तो अगर आपको कोई भी बहुपद दिया हो तो उसको मानक रूप में कैसे बदलेंगे, तो इसी विधि से आप उसको बदलिएगा, आरोही क्रम में या अवरोही क्रम में। अब जो पढ़ना है वो है बहुपदों का वर्गीकरण, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलिनोमियल्स, पदों के अनुसार और दूसरा होता है घातों के अनुसार। तो पहले हम पढ़ेंगे पदों के अनुसार जो है वर्गीकरण बहुपद का, और ये जो हम आपको पहले बता भी दिए हैं, इसलिए यहाँ पे लिख दिए हैं, आपको समझा देते हैं कि एक पदी बहुपद, जिसे इंग्लिश में मोनोमियल कहते हैं, क्या होता है। तो जिस बहुपद में एक ही पद हो, एक पदी बहुपद कहलाता है। अभी बहुपद है तो इसमें देखिए कितना पद है, एक पद है, इसलिए पी एक्स जो बहुपद देख रहे हैं वो एक पदी बहुपद हुआ। अब देखिए थ्री बाई थ्री बाई क्या है, बहुपद है, इसमें एक ही पद है, इसलिए ये जो है एक पदी बहुपद कहलाएगा। अगला देखिए, तो और भी आप बहुपद लिख सकते हैं, कोई भी बहुपद ऐसा एक, एक पद वाला लिखिए। देखिए पाँच एक्स, ये भी आपका एक पद का बहुपद हो गया, सिर्फ एक पद होना चाहिए, वो एक पदी बहुपद कहलाएगा। अगला है द्विपदी बहुपद, बाइनोमियल, ये क्या होता है, तो दो पद वाले बहुपद को द्विपदी बहुपद कहते हैं। इसका एग्जाम्पल देखिए, इसमें क्या रहेगा, एक पद और एक पद, दो पद रहेगा। तो जब दो पद रहे तो इस बहुपद को क्या कहते हैं, द्विपदी बहुपद कहते हैं। इसमें भी देखिए एक पद टू बाई स्क्वायर है और एक पद पाँच है, तो दो पद हुआ, तो दो पद के जो बहुपद होता है उसको क्या कहते हैं, द्विपदी बहुपद कहते हैं। और आप लिख सकते हैं। तीसरा देखिए त्रिपदी बहुपद, ट्राइनोमियल, ये क्या है, तो तीन पदों वाले बहुपद को त्रिपदी बहुपद कहते हैं। देखिए एग्जाम्पल, एक बहुपद है two x square plus three x plus पाँच, तो इसमें देखिए टू एक्स स्क्वायर एक पद हो गया, थ्री एक्स भी एक पद हो गया और पाँच भी एक पद हो गया, तो एक दो तीन, तो जिस पद में जिस बहुपद में तीन पद हो वो त्रिपदी बहुपद कहलाता है। तो ये त्रिपदी बहुपद है। एक और बहुपद है, इसमें देखिए फोर एक्स स्क्वायर एक पद, पाँच एक्स भी आपका जो है एक पद हो गया, माइनस पाँच एक्स है और प्लस टू, तो एक दो तीन, इसमें तीन पद है, तो ये बहुपद जो है आपका त्रिपदी बहुपद हुआ, ये त्रिपदी बहुपद हो गया। पदों के अनुसार जितने भी बहुपद हैं वो आपको बता दिए। अब जो है घातों के अनुसार भी बहुपद जो है कई प्रकार के होते हैं। तो इसमें जो है पहला जो है उसका नाम है रैखिक बहुपद, इंग्लिश में लीनियर पॉलिनोमियल कहते हैं। क्या होता है रैखिक बहुपद? तो एक घात वाला बहुपद रैखिक बहुपद कहते हैं या रैखिक बहुपद कहलाता है। एक घात वाला बहुपद रैखिक बहुपद कहलाता है। अब देखिए लिखे हैं कि रैखिक बहुपद को एक घाती बहुपद भी कहते हैं, यानी कि रैखिक बहुपद कहिए या एक घाती बहुपद कहिए, दोनों एक ही चीज़ है। इसका मानक रूप जो होता है, स्टैंडर्ड फॉर्म जो होता है, वो होता है ए एक्स प्लस बी, जहाँ ए और बी क्या है, वास्तविक संख्याएं हैं, तथा a equal to not zero, यानी कि ए जो है जीरो के बराबर नहीं है। तो ये अगर इस फॉर्म में है तो हम कहेंगे कि वो रैखिक बहुपद है। क्यों? क्योंकि इसका पावर एक है। तो कुछ एग्जाम्पल लेकर के आपको बताते हैं कि रैखिक बहुपद कौन होता है। देखिए थ्री एक्स प्लस टू बहुपद है। अब पूछ देगा कि कैसा बहुपद है, तो अगर पद के अनुसार देखिएगा तो ये द्विपदी बहुपद हुआ, क्योंकि इसमें दो पद है। और अगर घात के अनुसार देखिएगा तो इसमें देखिए एक घात है, इसलिए इसको रैखिक बहुपद कहेंगे या एक घाती बहुपद भी कहेंगे, क्योंकि इसमें घात कितना है, एक है। अब इसमें देखिए इसको ए लिख, तीन को क्या लिख सकते हैं, ए एक्स प्लस दो की जगह पर क्या लिख सकते हैं, बी। तो इसी रूप में होता है रैखिक बहुपद, इस रूप में होता है। इसका मानक रूप जो होता है ये होता है ए एक्स प्लस बी। अब ए और बी क्या है, यहाँ लिखे हैं ए और बी वास्तविक संख्याएं हैं। कहने का मतलब देखिए ए बराबर कितना लिखा हुआ था तीन, और बी बराबर कितना लिखा हुआ है दो, यानी कि तीन और दो कैसी संख्याएं हैं, तो वास्तविक संख्याएं हैं, ये परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या भी वास्तविक संख्या का रूप होता है। और यहाँ लिखा हुआ a is equal to not zero, इसका मतलब है कि ए जो है ये कभी जीरो नहीं होना चाहिए। बी जीरो हो जाएगा ठीक है, लेकिन ए जीरो नहीं होना चाहिए। अगर ए जीरो हो गया तो क्या होगा, अगर ए एक्स प्लस बी में अगर ए जीरो हो गया तो क्या होगा, इसे देखिए तो एक जगह पर हम जीरो लिखेंगे गुना एक्स प्लस बी, तो जीरो में एक्स गुना करेंगे तो जीरो प्लस बी हो जाएगा। तो ए एक्स प्लस बी के रूप में हुआ नहीं हुआ, तो हम कह सकते हैं रैखिक बहुपद का वो ए एक्स प्लस बी होता है। इस रूप में होना चाहिए और ए का मान जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए।
कुछ और एग्जाम्पल को देखते हैं। टू वाई प्लस थ्री, देखिए रैखिक बहुपद है। क्यों बहुपद है? क्योंकि इसके ऊपर पावर एक है, घात एक है, तो एक घात वाला बहुपद रैखिक बहुपद कहलाता है या एक घाती बहुपद कहलाता है। टू वाई प्लस थ्री, देखिए ए वाई प्लस बी इस रूप में है। इस प्रकार आप कई प्रकार के एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे हो गया आठ एक्स प्लस वन, ये भी आपका रैखिक हो गया। टू एक्स प्लस टू, ये भी आपका रैखिक हो गया, इसका घात एक है। अब आगे देखते हैं। देखिए दूसरा जो होता है द्विघात बहुपद होता है, इंग्लिश में इसे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कहते हैं। तो क्या होता है कि दो घात वाले बहुपद को द्विघात बहुपद कहते हैं, जिसका घात दो होना चाहिए। जिस बहुपद का घात दो है तो वो द्विघात बहुपद कहलाता है। और द्विघात बहुपद का जो मानक रूप होता है वो A x square plus B x plus C होता है, जहाँ ए बी सी जो है आपका वास्तविक संख्याएं हैं तथा a a equal to not zero, मतलब ए जीरो नहीं होना चाहिए, बी और सी जीरो हो जाएगा तो ठीक है, लेकिन ए को जीरो नहीं होना चाहिए, तभी जो है आपका द्विघात बहुपद कहलाएगा। कुछ एग्जाम्पल दे करके समझाते हैं। देखिए थ्री एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस थ्री, ये जो है इस बहुपद में चेक करिए कि इसका घात जो है कितना है इस बहुपद का, तो इस बहुपद का घात दो है, तो जब दो घात है इसलिए इस बहुपद को हम द्विघात बहुपद कहते हैं। अब देखिए इसका स्टैंडर्ड जो कहते हैं ना मानक रूप, ये जो है आपका A x square plus B x plus C इस रूप में ये लिखा हुआ है। ए के जगह पे तीन लिखा हुआ है, बी के जगह पे छः लिखा हुआ है, सी की जगह पे तीन लिखा हुआ है, यानी कि ये जो बहुपद है आपका इस रूप में है। तो द्विघात बहुपद किस रूप में होता है, उसका मानक रूप क्या होता है, A x square plus B x plus C. अब देखिए कह रहा है कि a equal to not zero, इसका मतलब ए जीरो नहीं होना चाहिए। अगर ए जीरो इसमें हो गया तब क्या होगा, देखिए जब ए बराबर जीरो तो इसके जगह पर देखिए ए था तो एक जगह पे जीरो रखिए, यहाँ पे तीन है ना तो तीन नहीं रखिए, अब जीरो रखिए, तो जीरो गुना एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस थ्री, तो जीरो में एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, प्लस छः एक्स हो जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा, तो तीन में जीरो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा तीन, और प्लस में कितना है छः एक्स है, यानी कि छः एक्स प्लस थ्री है। तो देखिए तो इस बहुपद का घात कितना हो गया, एक हो गया, तो द्विघात बहुपद है नहीं है।
ये बन गया आपका रैखिक बहुपद। यही बहुपद आपका बन गया रैखिक बहुपद। क्यों? क्योंकि इसका ए जो है जब हम जीरो ले लिए तो इसीलिए जो है कहता है कि जो मानक रूप है इस रूप में होना चाहिए और ए जो है जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। अगर ए इसका जीरो नहीं है तब जो है द्विघात बहुपद है। अगर ए इसका जीरो हो गया तो फिर द्विघात बहुपद नहीं होगा, ये रैखिक बहुपद फिर वो बन जाएगा। और कुछ एग्जाम्पल लीजिए द्विघात बहुपद का। देखिए two y square plus three y plus two, इसमें भी घात दो है, इसलिए बहुपद जो है आपका द्विघात बहुपद कहलाएगा। और देखिए अब देखिए two y square plus two कौन सी बहुपद है, तो इसका भी घात दो है बहुपद का, इसलिए ये भी आपका क्या है, द्विघात बहुपद है। इसका मानक रूप जो है हमेशा इस रूप में रहता है और ए, और इसका ए जो है इक्वल टू नॉट जीरो होना चाहिए। तो यही है द्विघात बहुपद का परिभाषा और उसका मानक रूप और उसका कंडीशन। अगर ये फॉलो करता है इतना तो द्विघात बहुपद है, अगर फॉलो इस रूल को नहीं करता है तो द्विघात बहुपद नहीं है। तीसरा आपका है त्रिघाती बहुपद, जिसे इंग्लिश में क्यूबिक पॉलिनोमियल कहते हैं। तीन घात वाला बहुपद त्रिघाती बहुपद कहलाता है। इसका मानक रूप जो है a x cube plus b x square plus c x plus d, जहां ए बी सी डी वास्तविक संख्याएं हैं तथा ए जीरो के बराबर नहीं है। कहने का मतलब है कि देखिए ए बी सी डी वास्तविक संख्या हो और ए जो है जीरो नहीं होना चाहिए। बी जीरो हो जाए ठीक है चलेगा, सी भी जीरो हो जाएगा तो भी चलेगा, डी जीरो है तो भी चलेगा, लेकिन ए को जीरो नहीं होना चाहिए। जब ए जीरो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, देखिए ए एक्स ए एक्स क्यू है और ए अगर जीरो हो गया तो क्या होगा, तो जीरो गुना एक्स के पावर तीन बराबर जीरो। तो जब ये जीरो हो जाएगा तो इस बहुपद में घात अधिकतम कितना हो जाएगा, दो। तो इसलिए कैसा ये बहुपद हो जाएगा, द्विघात बहुपद हो जाएगा। जब ये जीरो हो जाएगा तो तीन तो घात हट जाएगा, तो जब तीन घात हट गया, खत्म हो गया, तो बचा दो घात। तो दो घात वाला क्या कहलाता है, द्विघात बहुपद कहलाता है। इसीलिए ए जो है कभी जीरो नहीं होना चाहिए, बी हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है, ये जीरो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, अधिकतम घात तीन तो रहेगा ना, तो त्रिघाती बहुपद कहलाएगा। अगर ई जीरो हो गया, मान लिया सी का मान जीरो हो जाए तो जीरो में एक्स से गुना होगा तो जीरो हो जाएगा, तो अधिकतम घात फिर भी तीन रहेगा। अगर ई जीरो हो गया तो भी अधिकतम घात जो है तीन रहेगा। तो कहने का मतलब है कि ए खाली जीरो नहीं होना चाहिए, बाकी बी सी डी इससे फर्क नहीं पड़ता है। तो कुछ एग्जाम्पल लेते हैं त्रिघाती बहुपद का।
देखिए टू एक्स के power three plus three x square plus four x plus one, ये बहुपद हम लिए, ठीक। तो इस बहुपद में अधिकतम घात कितना है, तीन है, इसलिए इसको हम कह सकते हैं कि त्रिघाती बहुपद है। ए अगर जीरो हो गया तो क्या होगा, वहाँ पर जैसे लिखता है कि a equal to not zero, हम मानते हैं कि ए जीरो हो गया, तो देखिए क्या होगा, एक जगह पे हम क्या रखेंगे, जीरो रखेंगे, तो जीरो गुना हो जाएगा एक्स के power three plus three x square plus four x plus one. तो जीरो में जब इसको गुना करेंगे तो जीरो हो गया, plus three x square plus four x plus one, zero में एक जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, और बाकी बच गया आपका three x square plus four x plus है तो प्लस। जब ये जीरो हुआ <clears throat> तो देखिए एक्स के पावर भी तीन था वो भी जीरो हो गया, यानी कि आपका जो आ रहा है शायद बहुपद वो थ्री एक्स स्क्वायर आ रहा है plus four x plus one. तो कैसा बन गया, ये द्विघात बहुपद बन गया। जब ए का मान जीरो हुआ तो ये द्विघात बहुपद बन गया, क्योंकि इसमें अब अधिकतम घात जो है अब सिर्फ दो है, इसीलिए ए जीरो नहीं होना चाहिए। कुछ और बहुपद त्रिघाती का लेते हैं जो त्रिघाती बहुपद हो। देखिए three y cube plus three y square plus छः वाई प्लस पाँच, ये भी आपका कैसा बहुपद है, तो त्रिघाती बहुपद है। तो इस तरह जो है घात के अनुसार जो है बहुपद को चेक किया जाता है कि कौन जो है रैखिक बहुपद है, कौन द्विघात बहुपद है, कौन त्रिघात बहुपद है। तो अब आगे जो पढ़ना है वो है बहुपद का मान, वैल्यू ऑफ अ पॉलिनोमियल, किसी भी पॉलिनोमियल का वैल्यू निकालना। तो देखिए यहाँ लिखे हैं कि मान लिया कि पी एक्स, पी एक्स को एक बहुपद मान लिए हैं, उसमें एक्स में एक बहुपद है, पी एक्स बहुपद है, किसमें बहुपद है, तो एक्स में, जहाँ जो भी यहाँ लिखा हुआ रहेगा उसी में बहुपद होता है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है पी एक्स, इसका मतलब पॉलिनोमियल यानी कि बहुपद है, किसमें बहुपद है, तो एक्स में, तो यहाँ पर कोई बहुपद होगा तो एक्स के रूप में ही होगा। अगर यहाँ पर लिखा हुआ है पी वाई तो इसका मतलब है कि बहुपद है किस रूप में है, वाई रूप में, वाई रूप में एक पॉलिनोमियल है यानी कि बहुपद है। तो ये जो होगा आपका इधर टू वाई प्लस वन भी हो सकता है, two y square plus y हो सकता है, जो बहुपद होगा वो वाई के रूप में होगा। तो यही इसको शॉर्ट में लिखता है कि पॉलिनोमियल ऑफ वाई यानी कि वाई के रूप में बहुपद, एक्स के रूप में बहुपद। तो वही लिखा हुआ है कि एक्स में एक बहुपद है और ए एक वास्तविक संख्या है, तब पी एक्स में यानी कि x के रूप में जो बहुपद है उसमें x के स्थान पर, जो x आप देख रहे हैं इसके स्थान पर a रखने से बहुपद का जो मान प्राप्त होता है उसे x बराबर a पर बहुपद px का मान कहते हैं और इसे pa से व्यक्त करते हैं। क्या लिखा हुआ है एक एग्जाम्पल देंगे तो समझ में आ जाएगा। देखिए एक एग्जाम्पल से हम समझाते हैं। एक आप p एक ऐसा बहुपद लीजिए जो x के रूप में हो, ठीक है। तो हम लिखे px बराबर three x square plus two x plus four. देखिए एक हम बहुपद ले लिए, पॉलिनोमियल ले लिए जो x के रूप में है, तो इसी को लिखे हैं पी एक्स, ठीक है। और a एक वास्तविक संख्या है। अब आपको a का एक ऐसा मान लेना है जो वास्तविक संख्या हो। अब यहाँ पे जो है x बराबर दो जो है हमने मान लिया कि x बराबर दो जो एक वास्तविक संख्या है, ठीक है। तो x बराबर दो इस बहुपद में x के जगह पर दो का मान रखने पर तो p to हो जाएगा। अब जितना ये बहुपद जो देख रहे हैं जहाँ जहाँ x है उसके जगह पर कितना अब रखना है, दो रखना है। तो पी एक्स, एक्स की जगह पर कितना रखें, टू बराबर थ्री इंटू एक्स स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर, दो का square plus two into two, x की जगह पर दो रख दिए प्लस फोर। देखिए थ्री है तो थ्री इंटू टू का स्क्वायर फोर प्लस दो दूनी के चार प्लस चार, तीन चौके बारह प्लस चार प्लस चार, तो बारह चार सोलह और चार बीस। तो देखिए x बराबर दो यानी कि इस बहुपद में x का मान हम जब दो रखे तो इस बहुपद का मान क्या आया, इस बहुपद का जो मान आया वो बीस आया। तो हम कह सकते हैं कि इसलिए x बराबर दो पर बहुपद px का मान जो है कितना है, बीस है। तो यही कहता है बहुपद का मान निकालने के लिए। बहुपद आपको दिया हुआ रहेगा और उसमें x का मान दिया हुआ रहेगा तो कहेगा कि इस बहुपद का मान क्या होगा से बताइए। बहुपद में जो x का वैल्यू रहेगा दिया हुआ उसको रख दीजिएगा तो बहुपद का जो है मान जो है निकल के आ जाएगा। अब जो है बहुपद के शून्य या शून्यक निकालना है।
बहुपद के शून्य बोलिए चाहे शून्यक बोलिए, दोनों एक ही चीज़ है। इंग्लिश में जीरो बोलते हैं, जीरो ऑफ अ पॉलिनोमियल। किसी भी बहुपद के शून्यक जो है कैसे ज्ञात किया जाता है, कौन शून्यक होता है, इसको समझिए। तो देखिए, संख्या ए बहुपद पी एक्स का शून्य या शून्यक कहलाता है यदि पी ए बराबर जीरो, अर्थात इसका कहने का मतलब है यदि बहुपद पी एक्स का मान एक्स बराबर ए पर जीरो हो। क्या लिखा हुआ देखिए, समझाते हैं एग्जाम्पल से। एक मान लीजिए कि आपका एक बहुपद दिया हुआ है पी एक्स बराबर थ्री एक्स एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस बारह। अब जो है संख्या ए बहुपद पी एक्स का शून्य या शून्यक कहलाता है यदि पी ए बराबर जीरो, यानी कि x जो है, x के जगह पर एक ऐसी संख्या लीजिए जिसका मान इस बहुपद में डालने पर अगर ये पूरा का मान जीरो आ जाता है, इस बहुपद का मान जीरो आ जाता है, तो जो ये x का मान हम रखेंगे वो क्या कहलाएगा, इस बहुपद का शून्यक कहलाएगा। कहने का मतलब ये है। तो देख, अब मान लीजिए कि एक हम संख्या ले लेते हैं x बराबर माइनस चार, x बराबर माइनस चार, माइनस चार एक हम संख्या ले लिए और माइनस चार को इस बहुपद में रख करके इसका मान निकालेंगे, इस बहुपद का मान निकालेंगे। अगर इस बहुपद का मान शून्य आ गया तो हम कहेंगे कि इस बहुपद का माइनस चार जो है एक शून्यक है या शून्य है। तो चलिए चेक करते हैं। तो x बराबर माइनस चार रखने पर इस बहुपद में इसका मान क्या होगा, तो देखिए p माइनस फोर, x की जगह पर रख दिए माइनस फोर बराबर एक्स स्क्वायर, तो माइनस चार है तो माइनस चार का स्क्वायर प्लस सात गुना एक्स, एक्स की जगह पर कितना रखना है माइनस चार प्लस बारह। अब देखिए माइनस चार का होल स्क्वायर है, इसका मतलब है माइनस चार गुना माइनस चार, तो माइनस माइनस गुना में प्लस हो गया और चार चक सोलह, तो इसको लिख सकते हैं सोलह। प्लस और माइनस है तो गुना में प्लस माइनस जो है माइनस होता है, और सात चौको कितना हो गया अट्ठाईस, और प्लस कितना है बारह। अब देखिए सोलह है और प्लस बारह है तो सोलह में बारह को जोड़ेंगे तो हो जाएगा आपका अट्ठाईस और माइनस अट्ठाईस, तो अट्ठाईस में से अट्ठाईस या कितना बचा है जीरो। तो कहने का मतलब है कि जब x बराबर हम माइनस चार एक संख्या लिए और माइनस चार को इस बहुपद में हम डाल करके इस बहुपद का मान निकाले तो मान जो आ रहा है जीरो आ रहा है। इसलिए देखिए, इसलिए माइनस चार जो है बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस बारह का क्या है, एक शून्यक है, शून्यक है, शून्यक है या शून्य है। तो माइनस चार जो है इस बहुपद का क्या हुआ, एक शून्यक हुआ। तो आप कोई भी संख्या लीजिए, अगर किसी भी बहुपद है, कोई बहुपद है उसमें कोई संख्या लेते हैं और उसका मान निकालते हैं बहुपद का, अगर जीरो आ जाता है तो वो संख्या जो है उस बहुपद का एक शून्य कहलाएगा। यही शून्यक होता है या इसे शून्य भी कह सकते हैं। अब देखिए शून्यक अब समझ गए शून्यक क्या होता है। अगर रैखिक बहुपद है, कहने का मतलब ए एक्स प्लस बी के रूप में है, तो इसका सिर्फ एक शून्यक होगा। कितना शून्यक होगा, एक होगा। याद रखिएगा, ये परीक्षा में पूछेगा। अगर द्विघात बहुपद है, कहने का मतलब A x square plus B x और प्लस सी, अगर इस रूप में है, द्विघात बहुपद में है, तो इसका जो शून्यक होगा अधिकतम कितना होगा, दो होगा। दो से ज़्यादा नहीं होगा, दो से कम हो सकता है, मैंने एक हो सकता है, दो हो सकता है, लेकिन तीन नहीं हो सकता है। तो द्विघात जो बहुपद रहेगा उसका शून्यक अधिकतम कितना होगा, दो होगा। त्रिघात बहुपद का अधिकतम शून्यक जो होगा तीन गो होगा, तीन से ज़्यादा नहीं होगा, चार नहीं होगा, लेकिन तीन से कम हो सकता है। त्रिघात बहुपद के एक शून्यक हो सकता है, दो शून्यक हो सकता है, तीन शून्यक हो सकता है, लेकिन चार शून्यक नहीं हो सकता है। तो तो अधिक से अधिक जो है तीन शून्यक त्रिघात बहुपद के, द्विघात बहुपद का दो और रैखिक बहुपद का एक। इसको हमेशा याद रखिएगा। और आपका कंसेप्ट जो है पूरा कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद जो है चैप्टर को शुरू करेंगे, बहुपद का पहला चैप्टर जो है। तो आइए।